तो दोस्तों बहुत बड़ी खबर निकल करके आई है रेलवे की तरफ़ से। जी हाँ दोस्तों, जैसे कि आप लोगों को बता दूँ कि बहुत ही बड़ी खबर निकल करके आई है और प्रधानमंत्री जी ने यह घोषणा कर दी है। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों को बता दूँ कि हाँ मतलब प्रधानमंत्री जी ने आखिरकार घोषणा कर लिया है। अब इंतज़ार की घड़ी खत्म, ये सब कुछ हम आपको बताने वाले हैं। लेकिन दोस्तों आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि अभी तक आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, क्यों क्योंकि आप लोगों का लाइक और शेयर ही हमारे मेहनत का फल होता है। तो जो लोग अभी तक हमारे चैनल पर नए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। जी हाँ दोस्तों। दोस्तों देखते हैं कि हाँ मतलब इस वाली वीडियो को आप लोग कितना पसंद करते हैं और मैं सोचता हूँ कि हाँ मतलब इस वाली वीडियो को पाँच सौ पाँच सौ लाइक मिले। तो जी हाँ दोस्तों, जैसे कि आप लोगों को बता दूँ कि हाँ मतलब दोस्तों अब ट्रेन में आने से पहले आप लोगों को फिटनेस का सर्टिफिकेट देना पड़ेगा और एक घंटे पहले आना पड़ेगा। जी हाँ दोस्तों, और एक घंटे पहले आना पड़ेगा और एक साथ दो ही ट्रेन चलाई जाएँगी। जी हाँ दोस्तों, आप लोग को सब कुछ बताने वाला हूँ, आप लोग वीडियो को अंत तक देखते रहिए। तो दोस्तों आप लोगों को बता दूँ कि हाँ मतलब ट्रेन में जो बदलाव किया गया है वो सब कुछ आपको बताने वाला हूँ। तो जैसे कि दोस्तों आप लोगों को बता दूँ कि मतलब अगर एक साथ दो ट्रेन चलेगी तो कैसे लोग आएँगे और कैसे नहीं आ पाएँगे, क्योंकि हमारे जो गरीब परिवासी भाई फंसे हुए हैं वो लोग कैसे आएँगे और बस चलेगी या नहीं चलेगी, ये सब कुछ हम आपको बताने वाले हैं। तो जी हाँ दोस्तों, जैसे कि आप लोगों को बता दूँ कि रेलवे पुर्तगाल आ गया है और रोज़ नए नए नियम बदल रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, जैसे आप लोगों को बता दूँ कि हाँ मतलब ट्रेन में चढ़ने से पहले ट्रेन को सैनिटाइज़र किया जाएगा और पूरी तरीके से जो है वो आप लोगों को बता दूँ कि मतलब ना ही हैंडल छूना है, ना ही खिड़की के बगल में खड़ा होना है, ना ही सब कुछ। ये जैसे कि आप लोगों को बता दूँ कि हाँ मतलब वॉशरूम वगैरह जाना है तो हाथ से नहीं छूना है, टोटी वोटी यानी पीने का पानी ये सब पैर वाला पौडिल वाला सब सुविधा दिया जाएगा। क्योंकि आप लोगों को बता दूँ कि हाँ मतलब देश में कोरोना का जो पॉजिटिव मरीज जो हैं वो बहुत ज़्यादा फैल रहे हैं और इसी को मद्देनज़र देखते हुए प्रधानमंत्री जी मोदी ने तो आप लोगों को बता दूँ रेलवे का कहना है कि हाँ मतलब रेलवे में खाने की यानी ट्रेन में खाना नहीं मिलेगा, बस केवल पीने का पानी ही रहेगा। जी हाँ दोस्तों, खाने पीने का कोई इंतजाम नहीं है, बस केवल पीने का पानी ही रहेगा, क्योंकि ट्रिपल थ्रेसिंग तो होगा होगा ही ट्रेन का। और यहाँ पर रेलवे का कहना है कि हाँ मतलब जो भाई हैं वो वेटिंग टिकट के वाले सोच रहे होंगे क्या मतलब वेटिंग टिकट वाले भी इसमें सफ़र कर पाएंगे, लेकिन वेटिंग टिकट वाले सफ़र नहीं कर पाएंगे। इसमें वही लोग सफ़र कर सकते हैं जिनका कन्फर्म टिकट होगा। जी हाँ दोस्तों, जैसे कि आप लोगों को बता दूं कि मतलब बहुत सारे लोग पहले वेटिंग टिकट लेकर के और सफ़र कर सकते थे, लेकिन अब ऐसा नहीं है। अब जिनका कन्फर्म टिकट है वही सफ़र कर पाएंगे। और एक बात आप लोगों को बता दूं कि हाँ मतलब जो तो दोस्तों आप लोगों को बता दूं कि हाँ ना ही एसी कोच चलेगा ना ही स्लीपर। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों को बता दूं कि बिल्कुल ही स्लीपर कोच चलेगा। और जो भाई सोच रहे थे कि मतलब एसी कोच चलेगा, ऐसा कुछ नहीं है, अब स्लीपर कोच चलेगा। और वेटिंग टिकट वेटिंग टिकट तो बिल्कुल ही नहीं होगा, तीन महीने तक वेटिंग टिकट नहीं होगा। तो दोस्तों आप लोगों को बता दूं कि एक घंटे पहले क्यों आप लोगों को पहुंचना पड़ेगा, आ एक घंटे पहले आप लोगों का फिटनेस का जाँच होगा। जी हाँ दोस्तों, जैसे कि आप लोगों को बता दूँ कि हाँ मतलब रेलवे बार बार चेतावनी दे रहा है कि हाँ मतलब एक साथ की कोई ट्रेन ज़्यादा नहीं चलेगी, बस दो ही ट्रेन चलेगी। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों को बता दूँ कि रेलवे यह कह रहा है कि मतलब आप लोग ट्रेन से सफ़र मत करिए, बस वगैरह से सफ़र कर लीजिए। तो दोस्तों अगर ऐसा में कोई इमरजेंसी है तभी ट्रेन से सफ़र कर पाएँगे, अन्यथा नहीं कर पाएँगे। जी हाँ दोस्तों, आप लोग अगर मान लीजिए एक साथ में दो ही ट्रेन चलेंगे से ज़्यादा चलेंगी तो ट्रेन हर स्टेशन पर रुकेगी और भीड़ ज़्यादा ज़्यादा होगा और इससे कोरोना का संक्रमण बढ़ने का बहुत ज़्यादा चांस हो सकता है। दोस्तों आप लोगों को बता दूँ कि हाँ मतलब एक साथ में अगर ज़्यादा ट्रेन चलाई जाएगी तो वहाँ पे हर स्टेशन की हर रूट से हर ट्रेनें आएँगी और वहाँ पे भीड़ ज़्यादा होगा। ऐसे में कुछ मुख्य ट्रेनें ही चलाई जाएँगी और इससे ज़्यादा ट्रेनें नहीं चलाई जाएँगी।